हेलो फ्रेंड्स, welcome to घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सर्दियों के दिनों में त्वचा के रूखेपन से छुटकारा दिलाने वाला एक बहुत ही अच्छा और आसान और बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा बताने जा रहे हैं। दोस्तों, सर्दियों का मौसम कई दुखद अनुभव साथ में लेकर आता है, लेकिन सर्दियों में ठंडी हवा चलने पर त्वचा शुष्क हो जाती है, जो त्वचा के सूखेपन का कारण बनती है। ये सर्दियों में आम समस्या है जो सभी को हो जाती है। इसके साथ साथ यदि हमारी त्वचा में नमी है, पानी कम पीने की वजह से, तो वो भी एक कारण होता है। इसके अलावा हानिकारक अल्ट्रावायलेट सूरज की किरणें भी होती हैं और इसके साथ साथ यदि हम तेज गर्म पानी से नहाते हैं तो ये भी त्वचा को रूखा सूखा बनाने के लिए बहुत ज़्यादा जिम्मेदार है। इसकी वजह से त्वचा में जलन और खुजली हो जाती है। इसलिए हमें लगातार नियमित रूप से त्वचा को मॉइस्चराइज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। त्वचा पर साबुन का प्रयोग भी ध्यानपूर्वक ही करना चाहिए, क्योंकि साबुन त्वचा को शुष्क बना देती है। इसलिए हमें हाइड्रेटिंग फेस वॉश का उपयोग करते रहना चाहिए। अब हम आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसके इस्तेमाल से आप सर्दियों में रूखी त्वचा की समस्या से आप बहुत आसानी से राहत पा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे बेस्ट उपाय है नारियल का तेल। नारियल का तेल सर्दियों के महीनों के दौरान सूखी त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय और प्रभावी उपचारों में से एक है। इसमें फैटी एसिड, प्रोटीन और विटामिन ई होता है, जो आपकी त्वचा में नमी बनाए रखने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। इसके अलावा इसके एंटीऑक्सीडेंट गुण आपकी त्वचा के स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे होते हैं। दोस्तों, कुछ सेकंड के लिए नारियल के तेल को गर्म करें, क्योंकि आपने देखा होगा कि नारियल का तेल सर्दियों में जम जाता है, इसलिए कुछ सेकंड के लिए उसको गर्म करें और नहाने से पहले अपनी त्वचा पर लगाएं और धीरे-धीरे मालिश करें, जिससे कि तेल त्वचा के अंदर प्रवेश कर जाए। 10 मिनट के बाद या 20 मिनट के बाद आप नहा लें। दिन में एक बार इसका उपयोग जरूर करें। अगर आप बहुत ही ज़्यादा रूखी सूखी या शुष्क त्वचा से पीड़ित हैं, परेशान हैं, तो आप नहाने के बाद भी त्वचा पर नारियल का तेल लगा सकते हैं, उसका उपयोग कर सकते हैं।
इससे आपकी त्वचा दिन भर बहुत ही मुलायम और बहुत अच्छी रहेगी। इसमें आपको त्वचा में ना जलन होगी और ना ही खुजली होगी। ये एक बहुत ही अच्छा उपाय है त्वचा को सर्दियों में रूखेपन से बचाने का। दोस्तों, साइड इफ़ेक्ट होने की कोई गुंजाइश ही नहीं है, साइड इफ़ेक्ट इसके बिल्कुल भी नहीं है और इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं आपकी स्किन के लिए। दोस्तों, आप इसे हर रोज़ यूज करें नहाने से पहले तो बहुत अच्छा है, और यदि आप रोज़ ना नहा रहे हों उसके बावजूद भी आप इसको अपने हाथ पैरों के ऊपर, अपने स्किन के ऊपर, त्वचा के ऊपर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताया गया उपाय, बताया गया नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।